नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top. मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में कितना भी फर्जीवाड़ा करने वाले सॉल्वर गैंग, क्वेश्चन आउट कराने वाले के खिलाफ सरकार कोशिशें कर ले, लेकिन वो अपने मंसूबों में हमेशा कामयाब रहते हैं। केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती के द्वारा अग्नि की परीक्षा में तीन वैसे अभ्यर्थी पकड़े गए जिनके पास परीक्षा के एग्जामिनेशन क्वेश्चन जो होता है उसका हूबहू सेट उनके पास मौजूद था। और ये परीक्षा से पहले आपको बताएं, तीन कैंडिडेट पकड़े गए गया में जिनका जिनको गिरफ्तार किया गया है, पूछताछ चल रही है। आपको बता दें कि इसके दौरान, इस परीक्षा के दौरान बिहार भर से पूरे सत्रह ऐसे कैंडिडेट पकड़े गए जो कि परीक्षा के दौरान नकल कर रहे थे या फिर चीटिंग कर रहे थे। कहीं से भी उन्हें ब्लूटूथ डिवाइस या कोई कोई अपना इक्विपमेंट लगा के या किसी तरीके से वो चीटिंग कर रहे थे। और आपको बताएं कि सरकार के द्वारा जो है लगातार कोशिशें की जा रही हैं कि परीक्षा निर्विवाद बने, इसमें कोई भी धांधली ना हो, क्वेश्चन आउट ना हो। लेकिन आपको बताएं कि केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती के द्वारा ली जाने वाली परीक्षा में तीन कैंडिडेट्स के पास क्वेश्चन मिल गए। तो आप ये समझ सकते हैं कि क्वेश्चन जो है उसका जो गोपनीयता है वो भंग हो चुका है। ये तीन कैंडिडेट पकड़े गए हैं। ऐसे कितने कैंडिडेट हो सकते हैं जिनके पास एक क्वेश्चन होगा, वो उसके आंसर रट के गए होंगे। और आपको हम ये भी बताएं कि केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती के द्वारा चौरासी सौ पंद्रह सिपाही का जो परीक्षा लिया जा रहा है, जिसका फिजिकल अभी गर्दनी बाग में चल रहा है, वो चौदह मार्च और इक्कीस मार्च दो हज़ार इक्कीस में उसका एग्जाम लिया गया था दो दो पालियों में। और आपको हम बताएं कि सारे पालियों के प्रश्न पत्र एग्जामिनेशन से पहले वायरल हो गए थे। हालांकि छात्रों के द्वारा आ, ये पहले से ही अंदेशा जताया जा रहा था कि क्वेश्चन वायरल होंगे और बहुत सारे सेट वायरल हुए थे। और हमने भी पूछा, छात्रों से पूछा कि क्या ये प्रश्न पत्र थे, तो उनका कहना था कि हाँ, इसके प्रश्न एग्जामिनेशन में थे। तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति है केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती की, कि उसके द्वारा लिए जाने वाले जो परीक्षा हैं उसमें क्वेश्चन पेपर पहले ही वायरल हो जाते हैं। आपको हम पूरी जानकारी बताते हैं कि बिहार अग्निशमन सेवा में अग्नि के पद पर नियुक्ति के लिए रविवार को आयोजित परीक्षा का प्रश्न पत्र गया में पहले से ही लीक था। इसका खुलासा तब हुआ जब महावीर स्कूल के सेंटर में दाखिल होते हुए परीक्षार्थी के मोबाइल से पूरा सेट मिला। मिलान पर हूबहू सब कुछ वही थे। इस मामले को लेकर कोतवाली थाना को सूचना दी गई, जिसके बाद पुलिस ने सेंटर पर पहुंचे तीन परीक्षार्थियों को गिरफ्तार किया। सभी से पूछताछ की जा रही है। इस संबंध में कोतवाली थानाध्यक्ष कुमार कौशलेंद्र अकेला ने बताया कि प्रश्न पत्र लीक होने का मामला सामने आया है। तीन परीक्षार्थियों को पकड़ा गया है और पूरी छानबीन की जा रही है। पकड़ाए परीक्षार्थियों में एक वजीरगंज का, एक बोधगया और एक मानपुर गया का रहने वाला है।
तो आप समझ सकते हैं कि ये गया का मामला है, पूरे बिहार में एग्जामिनेशन हो रहा है और क्वेश्चन पहले से लीक हो चुका है। तो बिहार में लाख कोशिशें कर लें, लेकिन फर्जीवाड़ा करने वाले गैंग जो धांधली करते हैं, जो परीक्षा में विवादास्पद परीक्षा को विवादास्पद बनाते हैं, अभ्यर्थियों से पैसे ऐंठते हैं। अब यही क्वेश्चन जो आउट कराया गया होगा, पता नहीं कितने लाख में इसे बेचा गया होगा। आपको बता दें कि ऐसी परिस्थितियां पहले दरोगा की परीक्षा में भी थी, लेकिन इस बार बाईस सौ तेरह दरोगा परीक्षा में क्वेश्चन आउट नहीं हो पाया। ये बहुत बड़ी उपलब्धि रही। लेकिन आपको ये भी बताएं कि 2021 में ही छियासठवीं बीपीएससी पीटी का परीक्षा हुआ, उसका भी प्रश्न पत्र औरंगाबाद में वायरल हो गया और यही कारण बताया जाता है कि छियासठवीं या कट ऑफ 108 चला गया, जो कि अभी तक बीपीएससी में इतना कट ऑफ नहीं गया था। काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। केंद्रीय चयन परिषद को इस पर विचार करना चाहिए। हमने लगातार खबरें दिखाई कि कैसे सिपाही भर्ती के परीक्षा के दौरान हर एक एग्जामिनेशन सेंटर एग्जामिनेशन से पहले क्वेश्चन वायरल हुआ करते थे और बहुत सारे क्वेश्चन उसमें होते भी थे जो एग्जाम में पूछे जाते थे। तो काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है और काफ़ी इस पर सजगता की ज़रूरत है और पुलिस को ज़रूरत है कि जो कैंडिडेट्स पकड़े गए हैं उनके निशानदेही पर उन लोगों को गिरफ्तार किया जाए जो इस पूरे रैकेट में शामिल हैं और इससे इनकार नहीं किया जा सकता है कि इस रैकेट में कार्यालय के कर्मचारी अधिकारी भी शामिल न हो, क्योंकि जितनी गोपनीयता बरती जाती है उसमें कोई भी साधारण व्यक्ति का इतना हिम्मत नहीं है, इतनी पहुंच नहीं है कि वे उन स्थानों पर पहुंच जाए और क्वेश्चन को आउट कर दे। हूबहू क्वेश्चन पेपर वायरल हुआ है। काफ़ी ये गंभीर मामला है और ज़रूरत है इसके तह में जाने की और वैसे सारे लोग जो ऐसा काम करते हैं उनको गिरफ्तार करने की और कड़ी से कड़ी सज़ा देने की। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।